हेलो नमस्कार friends, welcome back to our channel. मैं हूं आपका दोस्त doctor HiteshKaria। I hope हमारा ये बायोलॉजी का कंटेंट एंजॉय कर रहे हैं। जैसा कि मैंने कहा, यहां पर हम आपके क्लास 11th की, 12th की और नीट की भी तैयारी करवा के लेंगे, राइट। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिए। आपके प्यारे प्यारे पॉजिटिव कमेंट्स और लाइक्स हमारे लिए मोटिवेशन है, हमारे लिए एनर्जी है, तो definitely do like, share and subscribe. चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। बहुत ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट है। देखिए, एक डेफिनेशन दिया आपके टेक्स्ट बुक में, क्या बोला है उन्होंने, very interesting. It is an ecological assemblage. Ecological assemblage, assemblage का मतलब है collection of species that form self-sustaining communities on degraded or a barren landscape, on a degraded or a barren landscape. इसका मतलब क्या है? समझिए आपके पास या आपके एरिया में कोई ऐसा जमीन का टुकड़ा पड़ा है, एक लैंड पड़ा है जहां पे कुछ नहीं उग रहा है, it's a barren land, it's a degraded land, खराब हो चुकी है वो जमीन, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, उस लैंड में उस एरिया के local native species of plants और एनिमल्स को लाके वहां पर ग्रो करेंगे, लेकिन ऐसे स्पीशीज को ग्रो करेंगे जो सेल्फ सस्टेनिंग है, मतलब आपको उन्हें वहां पर उगाने के लिए या उन्हें वहां पर ग्रो करने के लिए, वहां पालने के लिए ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको उन प्लांट्स को ज्यादा पानी नहीं देना पड़ेगा, फर्टिलाइजर नहीं देना पड़ेगा, वहां के एनिमल्स को आपको कोई स्पेशल फीड नहीं देना पड़ेगा। बस वो एक दूसरे के ग्रोथ को सपोर्ट करेंगे और अपने आप वहां पे ग्रो हो जाएंगे। तो ऐसे कम्युनिटीज को हम कहते हैं सेल्फ सस्टेनिंग कम्युनिटी। तो ऐसे कम्युनिटीज का जो एक पार्क हम बनाते हैं उसे कहते हैं Biodiversity parks. अब महाराष्ट्र में ऐसा ही एक Biodiversity parks आपको देखने मिलेगा जो, जिसका नाम है the late Uttamrao Patil Biodiversity park, ठीक है। और ये कहां पर बनाया है ये आपको मिलेगा, there is a place in Maharashtra जिसका नाम है Gureghar, right, and this is present in Mahabaleshwar. आप सब जानते हैं this is a hill station in Maharashtra. तो महाबलेश्वर में एक जगह है, एक प्लेस है जिसका नाम है गुरेघर। वहां पर आपको यह बहुत बढ़िया Biodiversity parks देखने मिलेगा जिसका नाम है late Uttamrao Patil Biodiversity park, right. मैंने आपको बोला कि अगर आपको किसी स्पीशीज को अच्छी तरीके से पढ़ना है तो कुछ ऐसे टूल्स जो बुक्स के फॉर्म में अवेलेबल हैं जिसके अंदर कुछ इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी उस पर्टिकुलर स्पीशीज के बारे में अगर आपको कोई जानकारी हासिल करनी है तो, ठीक है। अब बुक्स में कौन-कौन से, अ, टैक्सोनॉमिकल टूल्स हमारे पास अवेलेबल है, देखिए। The first one is called as a catalogue, the second one is called flora, the third one is called as a manual and the fourth one is called as a monograph. तो ये चार तरह के बुक्स हैं। इवन आप इनको भी एक टैक्सोनॉमिकल टूल की तरह यूज कर सकते हैं किसी पर्टिकुलर स्पीशीज ऑफ प्लांट या एनिमल के बारे में स्टडी करने के लिए, ठीक है। चलिए आइए पहले देखते हैं व्हाट इज अ कैटलॉग। अब सी, जब आप, अ, कोई इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदने जाते हैं, कोई भी मशीन या कोई लैपटॉप, कंप्यूटर, वॉशिंग मशीन, आपको उसके साथ एक बुकलेट दी जाती है जिसे हम कहते हैं कैटलॉग, है ना। उस, उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का सारा इंफॉर्मेशन आपको उस कैटलॉग में मिलेगा, राइट। तो अब कैटलॉग बायोलॉजी के टर्म्स में कैटलॉग क्या है? It is a list of plants, the list of plants of a particular area. किसी एरिया के लिस्ट ऑफ प्लांट्स को you will find them arranged in an alphabetical order, in a alphabetical order. बस ये और कुछ नहीं है। मतलब एक पर्टिकुलर, से फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र स्टेट है, तो महाराष्ट्र स्टेट में जितने भी नेटिव लोकल प्लांट्स वहां पर पाए जाते हैं उन्हें आप एक मेथोडिकली अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज कर दीजिए, तो इस बुक को हम बोलेंगे कैटलॉग, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं फ्लोरा की। अब फ्लोरा में आपको कैटलॉग से थोड़ा ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलेगा। अब समझ लीजिए उस कैटलॉग की लिस्ट में से आपने एक प्लांट चुना जिसके बारे में आपको स्टडी करना है, तो अब आप दूसरी बुक पे जाएंगे जिसका नाम है फ्लोरा। अब फ्लोरा में आपको क्या मिलेगा देखिए, in flora you will find the index of plants. Flora is always related to plants. तो आपको एक प्लांट का इंडेक्स मिलेगा, आपको उसके हैबिटेट का इंफॉर्मेशन मिलेगा कि वो कहां ग्रो होता है, किस रीजन्स में वो ग्रो करता है, एंड उस रीजन में वो उसका कितना अबंडेंस है, वो कितना ग्रो होता है। मतलब आपको उसके डिस्ट्रीब्यूशन का भी इंफॉर्मेशन उस प्लांट का आपको फ्लोरा नाम की बुक में मिल जाएगा। अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं तो जेके महेश्वरी नाम के ऑथर ने यह बुक लिखी थी जिसका नाम था flora of Delhi. It was written by mister J K Maheshwari, ठीक है। अब मैनुअल उससे थोड़ा और डिटेल्ड होगा, एक स्टेप आगे। अब मैनुअल में आपको क्या मिलेगा? द डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन, किसी एक पर्टिकुलर स्पीशीज का डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन of a particular area. मतलब उसका लाइफस्टाइल कैसा है, उसका हैबिट कैसा है, उसका ईटिंग हैबिट्स कैसा है, उसका बिहेवियर कैसा है, उसके मेटिंग हैबिट्स कैसे हैं, वो सारा पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन किसी भी स्पीशीज का, चाहे प्लांट हो या एनिमल हो, वो आपको मिलेगा मैनुअल में। ठीक है, मतलब उसका स्ट्रक्चर कैसा है, everything, everything you will find in this book called as a manual. अब मोनोग्राफ क्या है? सी, मोनोग्राफ में आपको ये वर्ड दिखेगा मोनो, मोनो मतलब एक। अब यहां पर you will find the detailed account of a particular taxon. यहां पर फोकस एक टैक्सॉन के बारे में होगा, मतलब समझिए आपको एक किंगडम के बारे में स्टडी करना है तो उस किंगडम का सारा इंफॉर्मेशन आपको मोनोग्राफ में मिलेगा। आपको एक, एक, अ, स्पीशीज के बारे में स्टडी करना है तो उसका इंफॉर्मेशन आपको मोनोग्राफ में मिलेगा। आपको एक, अ, फाइलम के बारे में स्टडी करना है या क्लास के बारे में स्टडी करना है तो एक पर्टिकुलर टैक्सॉन का इंफॉर्मेशन आपको मोनोग्राफ में मिलेगा। दूसरा, a monograph is not restricted to a particular area. It is not restricted to a particular area. See, manual में आपको उस एरिया के ही स्पीशीज का ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स का इंफॉर्मेशन मिलेगा, लेकिन यहां पर आपको ऑल ओवर द वर्ल्ड के बारे में, अगर आपको कोई पर्टिकुलर टैक्सॉन के बारे में, टैक्सॉन का मतलब होता है एक particular category, group of species, अगर आपको उसके बारे में पढ़ना है तो आपको ये इंफॉर्मेशन मोनोग्राफ में मिल जाएगा। से फॉर एग्जांपल मुझे क्लास एव्स के बारे में पढ़ना है, एव्स में कौन आते हैं? बर्ड्स। तो अगर मैं मोनोग्राफ खोलूंगा तो वहां पर एव्स के हेडिंग के नीचे उसके सारे कैरेक्टरिस्टिक्स मुझे मिल जाएंगे, राइट। तो इसे हम कहते हैं monologue. So these are the four books which also act as taxonomical aid. चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। द लास्ट टैक्सोनॉमिकल एड जिसे हम कहते हैं की। अब बेटा इस पार्ट को थोड़ा ध्यान से सुनना, बिकॉज इस पोर्शन में बच्चे थोड़े कंफ्यूज होते हैं, थोड़ी दिक्कत होती है उनको, बट बिल्कुल बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का, एकदम सिंपल है, आपको एकदम सिंप्लीफाइड फॉर्म में हम यहां पर बता देंगे। चलिए देखो क्या बोला है, अ की, की का मतलब क्या होता है? चाबी ना। चलिए देखते हैं कौन से ताले की, यू नो, ये चाबी से हम कौन सा ताला खोलने वाले हैं। तो key is a taxonomical aid used for classification of plants and animals. ठीक है, समझाते हैं। अब बेटा की क्या है? ये एक एनालिटिकल टूल है, ठीक है, ये एक एनालिटिकल टूल है। अब की क्या होती है सुनिए, आपको दो स्टेटमेंट्स दिए जाएंगे। सपोज आपको एक स्पीशीज के बारे में स्टडी करना है, आपके सामने दो स्टेटमेंट्स होंगे और उन दो स्टेटमेंट्स को हम कहते हैं कपलेट। ठीक है, उन दो स्टेटमेंट्स को हम कहते हैं कपलेट। तो कपलेट क्या है? There will be two contrasting statements that will be given to you. दोनों को मिलाकर बोलते हैं कपलेट। एंड ईच स्टेटमेंट, उसके उस, उस कपलेट के हर स्टेटमेंट को हम कहते हैं लीड। Are you understanding? आपको दो स्टेटमेंट्स दिए जाएंगे, दोनों को मिलाकर हम कहते हैं कपलेट और उस कपलेट के हर स्टेटमेंट को हम कहते हैं लीड। ठीक है, चलिए अब देखते हैं यहां पर आपको, मैं आपको एक एग्जांपल देके बता देता हूं, ध्यान से सुनिए। सपोज आपको, आप कहीं, अ, टूर पे गए या आप कोई, अ, स्टडी, बायोलॉजिकल स्टडी की टूर पे आप गए हैं और आपको कोई स्पीशीज मिला। ठीक है, अब आपको पहचानना ये कौन से ग्रुप में आता है या इसके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, वो आपको स्टडी करने हैं। चलिए अब की कैसा होगा, आपको दो स्टेटमेंट दिए जाएंगे, whether this species is brown in colour या दूसरा स्टेटमेंट होगा व्हाइट इन कलर। ठीक है, whether it is brown in colour और व्हाइट इन कलर। अब आप बोलोगे मेरी स्पीशीज ब्राउन है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आपने ये वाला सेंटेंस चुना। अब इसमें आगे आपको और दो स्टेटमेंट्स दिए जाएंगे, whether your species, your specimen has wings और it does not have wings. ठीक है, अब आप बोलोगे इसके पास विंग्स नहीं है, आपके पास जो स्पेसिमेन है उसके पास विंग्स नहीं है, तो आपने ये वाला स्टेटमेंट सिलेक्ट किया। ठीक है, अब यहां से आपको और एक की मिलेगी। अब आप आगे बढ़ेंगे अपनी स्टडी में, whether this animal has horns, example दे रहा हूं, और इट हैज नो हॉर्न्स। तो ऐसे करते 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 आपका चॉइस नैरो डाउन हो जाएगा और आप अपने उस ग्रुप के पास पहुंच जाएंगे। बेटा इसी को कहते हैं कीस, और ये एक एनालिटिकल टूल है। चलिए आपको और एक एग्जांपल देके बताते हैं। देखिए, समझ लीजिए आपको एक वर्टिब्रेट स्पेसिमेन को स्टडी करना है। तो अब आपके पास पहला स्टेटमेंट आएगा, डज इट हैव फर? आप बोलोगे यस, तो उसे कहेंगे मैमल, वो मैमल क्लास में चला जाएगा। आप बोलोगे नो, मैं, मुझे जो स्पेसिमेन मिला है उसके पास फर नहीं है। तो आपको एक अगला की दिया जाएगा जिसे बोलेंगे डज इट हैव फेदर्स। तो उसमें दो ऑप्शंस होंगे, यस और नो।
अगर आपके स्पेसिमेन के पास फेदर्स है तो आप उसे एव्स क्लास में डालोगे, दैट इज बर्ड्स। लेकिन आप बोलोगे नहीं, इस स्पेसिमेन के पास फेदर्स नहीं है, तो आपकी की आगे बढ़ेगी। अब आपको और एक ऑप्शन दिया जाएगा, does it have dry skin. अब आप बोलोगे हाँ, मुझे जो एनिमल मिला है उसकी स्किन ड्राई है, तो उसे डाल, उसे मतलब आपको पता चलेगा कि ये एनिमल रेप्टाइल क्लास को बिलोंग करता है। अब आप बोलोगे नहीं, इसकी स्किन ड्राई नहीं है, तो आपको और एक की दी जाएगी, डज इट हैव स्केल्स। तो आप बोलोगे हाँ, मेरे स्पेसिमेन के पास के बॉडी पे तो स्केल्स हैं, तो हम उन्हें किस क्लास में डालेंगे? पाइसीस। मतलब आपका जो स्पेसिमेन है वो किसी फिश का स्पेसिमेन है। आप बोलोगे नहीं, स्केल नहीं है, तो हम उसे बोलेंगे मतलब वो एम्फीबियन स्पेसिमेन है। तो ऐसा करते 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 आपको आपके टारगेट की तरफ ले जाया जाता है। सी, आप लोगों ने कभी ना कभी ट्रेजर हंट गेम खेला होगा। आपको पहले एक चिट्ठी मिलती है, उसमें दूसरे हिंट का पता लिखा रहता है, फिर आप वहाँ जाते हो, आपको वहाँ एक चिट्ठी मिलती है। ऐसा करते करते आप अपने ट्रेजर की तरफ पहुँचते हो, राइट, समथिंग लाइक दैट। बेटा इसी को हम लोग कहते हैं टैक्सोनॉमिकल की। सी, हम लोगों ने बोटानिकल गार्डन के बारे में पढ़ा, हमने जूलॉजिकल पार्क, जूलॉजिकल पार्क के बारे में पढ़ा, हमने Biodiversity parks के बारे में पढ़ा। अब एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है कि इनका डिफरेंशिएशन पूछते हैं आप लोगों को, ठीक है। चलिए एक टेबल में हम तीनों का डिफरेंस देख लेते हैं। बोटानिकल गार्डन क्या है? The plants of different varieties are collected from different parts of the world, they are grown in vivo in a scientific and systematic manner. ऐसी जगह को हम कहते हैं बोटानिकल गार्डन। जबकि एक जूलॉजिकल पार्क में it is a place where wild animals are kept in captivity. और Biodiversity parks क्या है? ये एक सेल्फ सस्टेनिंग कम्युनिटी वाला पार्क है जहाँ पर you will find assemblage of different species that form self sustaining communities on degraded और बैरन लैंडस्केप। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब टाइप ऑफ कंजर्वेशन की बात करते हैं। बच्चों, बोटानिकल गार्डन एक एक्स सिटू कंजर्वेशन है जहाँ पर आप, अ, उनको अपनी जगह से बाहर लाकर दूसरी जगह में उनको प्रोटेक्ट करके आप उन्हें स्टडी करते हैं। जूलॉजिकल पार्क भी एक एक्स सिटू कंजर्वेशन है, जबकि Biodiversity parks एक इन सिटू कंजर्वेशन है। वहीं पे अवेलेबल नेटिव लोकल स्पीशीज को आप उस पार्क में प्रोटेक्ट करते हैं, आप उन्हें वहाँ से निकालकर कहीं और ले नहीं जाते। So that is a in situ conservation. ठीक है। Third, botanical garden is related to conservation of flora. Flora का मतलब है प्लांट्स, जबकि zoological park is related to conservation of fauna. Fauna का मतलब होता है एनिमल्स। एंड Biodiversity parks में आपको दोनों का ही कंजर्वेशन करने का मौका मिलता है। So it is related to conservation of all biodiversity which includes flora also and it includes fauna also. So these are some of the differences between a botanical garden, a zoological park and a biodiversity park. I hope this concept is clear. चलिए आगे बढ़ते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे जो आपके टेक्स्ट बुक में एक ग्रीन बॉक्स पे दिया हुआ है ऑन पेज नंबर 3, ठीक है, that is the conservation of Biodiversity. पहले तो मुझे बताइए Biodiversity क्या है। सी, इस धरती पर कई लाखों करोड़ों टाइप के स्पीशीज ऑफ प्लांट्स और एनिमल्स आपको देखने मिलेंगे। हर एक का शेप अलग है, हर एक का साइज अलग है, हर एक का मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स अलग है, हर एक का हैबिटेट अलग है। सो ये जो वेरिएशन ऑफ लाइफ फॉर्म्स, ये जो degree of variation of life forms जो हमें किसी इकोसिस्टम में देखने मिलता है, इसे कहते हैं बायो, Biodiversity. अब बेटा Biodiversity का क्या इंपॉर्टेंस है? Biodiversity helps to maintain ecological stability. Ecological का, स्टेबिलिटी का मतलब है a balance, a equilibrium in that particular ecosystem. See, अगर आप किसी, अ, इकोसिस्टम में जाकर वहां के पेड़ पौधों को काटेंगे, वहां के एनिमल्स को हंट करेंगे, तो वहां का जो बैलेंस है वो डिस्टर्ब हो जाएगा, राइट? तो Biodiversity helps to maintain ecological stability. In fact आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं, कोई इकोसिस्टम कितना हेल्दी है ये हम कैसे पता लगा सकते हैं? By the extent of complexity and density of Biodiversity. मतलब उस पर्टिकुलर एरिया में कितने ज्यादा प्रकार के और कितनी ज्यादा मात्रा में प्लांट्स और एनिमल्स पाए जाते हैं, उतना ज्यादा उस इकोसिस्टम को एक हेल्दी इकोसिस्टम माना जाता है। तो मेरे बच्चों, ये एक मेजरमेंट है इकोसिस्टम के हेल्दी होने का। अगर आपने किसी जंगल में जाकर वहां के पेड़ पौधे काट दिए, वहां के एनिमल्स को आपने हंट करके मार दिया और काफी कमी आ गई वहां के एनिमल्स और प्लांट्स में, तो उसे हम एक हेल्दी इकोसिस्टम नहीं मान सकते। जितनी ज्यादा वैरायटी ऑफ प्लांट्स और एनिमल्स और जितने ज्यादा नंबर में प्लांट्स और एनिमल्स वहां पर आपको मिलेंगे, उतना ही उस इकोसिस्टम को हेल्दी माना जाता है। ठीक है। अच्छा, अब मुझे बताइए, अगर हम Biodiversity को डिस्ट्रॉय करेंगे, खत्म करेंगे, तो उसके कुछ बुरे इफेक्ट्स होंगे कि नहीं होंगे? डेफिनेटली होंगे। चलिए आइए देखते हैं क्या कहा है। Loss of Biodiversity is happening at an alarming rate. Alarming rate मतलब आज इंसान अपने सेल्फिश नीड्स के लिए नेचर को डिस्ट्रॉय कर रहा है, ओवर एक्सप्लॉइट कर रहा है। हम जंगल काटते जा रहे हैं, पेड़ पौधे काटते जा रहे हैं, हम एनिमल्स का हंटिंग कर रहे हैं। सी, एक इंग्लिश में कहावत है, Nature provides for your needs but not for your greed. लेकिन आज इंसान ग्रीडी हो रहा है, सेल्फिश हो रहा है, उसे लगता है कि सब कुछ बस मुझे मिल जाए और किसी को कुछ नहीं मिलना चाहिए। तो इस प्रोसेस में हमने आज Biodiversity को बहुत नुकसान पहुंचाया है, राइट। इसका रीजन क्या है? Population explosion and over exploitation of resources. मतलब हमें सब कुछ बस अपने लिए भर के रखना है, हमें दूसरे ऑर्गेनिजम्स के लिए कुछ नहीं छोड़ना है, हमें आने, हमें आने वाली जनरेशन के लिए कुछ नहीं छोड़ना है। और आज पूरे ग्लोब का, पूरे वर्ल्ड का पॉपुलेशन इतना बढ़ गया है कि उसकी डिमांड्स को फुलफिल करने के लिए आज हमें जंगल काटने पड़ रहे हैं, आज हमें एनिमल्स को हंट करना पड़ रहा है, राइट। तो इसके वजह से भी काफी सारी Biodiversity आज डिस्ट्रॉय हो रही है। अब इसका हमारे पे इफेक्ट्स क्या होगा? एक तो it will bring instability in an ecosystem. जैसा कि मैंने कहा, उस पर्टिकुलर एनवायरमेंट की, उस पर्टिकुलर इकोसिस्टम का जो बैलेंस है वो डिस्टर्ब हो जाएगा, इसे कहते हैं इंस्टेबिलिटी। दूसरी बात, मॉरल और एथिकल इशू। सी, अब जो नेचर लवर्स होते हैं, जो नेचुरलिस्ट, अ, होते हैं, वो कभी नहीं चाहते कि किसी पेड़ पौधे को, किसी जानवर को, छोटे से, भले वो जानवर छोटा सा ही जीव क्यों ना हो, लेकिन उसे कोई नुकसान पहुंचे ये कभी नहीं चाहते। तो एक एथिकल इशू की बात हो जाती है, एक मॉरल कंसर्न की बात हो जाती है कि हमें किसी जीव की हत्या नहीं करनी चाहिए, राइट। अच्छा, तीसरी बात वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आपने किसी इकोसिस्टम में एक वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स को नुकसान पहुंचाया तो यह मत समझना सिर्फ उसका नुकसान किया, क्योंकि उसके ऊपर दूसरे सारे स्पीशीज भी डिपेंड होते हैं। अगर आपने एक को मार दिया तो अल्टीमेटली सब डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। तो loss of one variety of organism can affect the entire ecosystem, right? So these are some of the important effects of loss of Biodiversity. तो मेरे प्यारे बच्चों, हमें क्या करना चाहिए? हमें Biodiversity को कंजर्व करना चाहिए, हमें उसे नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, हमें हमारे नीड्स को, हमारे वांट्स पे थोड़ी रोक लगानी होगी। हम नेचर को ऑलरेडी बहुत डिस्ट्रॉय कर चुके हैं, राइट। तो अब Biodiversity को कंजर्व करना मतलब क्या करना है, देखिए क्या बोला है। It is attempting to slow down. Attempt मतलब कोशिश करना, ये एफर्ट लेना, टू स्लो डाउन और स्टॉप और even reverse the loss in the natural habitat of organism. हमें हमारी नीड्स पर, हमारे डिमांड्स पर थोड़ी रोक लगानी पड़ेगी ताकि हम Biodiversity के डिस्ट्रक्शन को या तो स्टॉप कर सकें, ठीक है, अब हमारी जरूरतें तो कभी खत्म नहीं होने वाली, लेकिन अगर हम स्टॉप ना कर सके, एटलीस्ट हम उसे स्लो डाउन कर सकें। और अगर हम किसी इकोसिस्टम में से कोई चीज काट कर ला रहे हैं तो then उसको हम रीपे कर दें, हम वहां पर कुछ नए प्लांट्स जाकर लगा दें, मतलब हम उस लॉस को रिवर्स कर दें, right. This is also a very important step of conservation of Biodiversity. और मेरे प्यारे बच्चों, हम ये डिस्कस कर चुके हैं ऐसे कंजर्वेशन को कहा जाता है इन सिटू कंजर्वेशन। जब आप किसी ऑर्गेनिज्म के नेचुरल हैबिटेट में उसे प्रोटेक्ट करते हो तो ऐसे कंजर्वेशन को हम कहते हैं इन सिटू कंजर्वेशन, राइट। चलिए इसी के साथ हमारा Biodiversity वाला कॉन्सेप्ट खत्म हुआ। अब आते हैं चैप्टर के लास्ट पार्ट पे। आपके टेक्स्ट बुक में एक बहुत इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट के बारे में इंफॉर्मेशन दिया गया है under the heading know your scientist. देखिए ये हैं हमारे doctor S P Agarkar. Can you see him? Yes. अब ये कौन थे? Doctor S P Agarkar was one of the leading botanists of India. Botanist मतलब वो साइंटिस्ट जो स्पेसिफिकली प्लांट्स की स्टडी करते हैं। Those who are expert in the study of plants are called as botanist, right? इनका नाम था डॉक्टर एस पी आगरकर। इनका जन्म हुआ था नवंबर 1884 में in a region called Malvan in Maharashtra, which is a part of the Konkan belt in the Maharashtra region, right? अब इन्होंने क्या किया, ये बहुत क्यूरियस नेचर वाले, अ, अ, इंसान थे। जब भी वो कहीं घूमने निकलते थे वो वहां के लोकल Biodiversity को एक्सप्लोर करते थे, राइट? तो एक बार जब वो वेस्टर्न घाट्स में घूम रहे थे एंड ही वाज एक्सप्लोरिंग, वहां के अलग-अलग जीव जंतु को वो एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहे थे, ही came across a species of fresh water jellyfish. उन्हें एक ऐसी स्पीशीज वहां पर मिली जो तब तक it was known to be found only in Africa. मतलब ये इंडिया के वो पहले इंसान थे जिन्होंने वेस्टर्न घाट्स में वहां के पानी में, वहां के नदियों में पहली बार ये फ्रेश वाटर जेलीफिश को वहां पर ढूंढ के निकाला। और तब तक वो जेलीफिश डिस्कवर हो चुकी थी, लेकिन it was known to be found only in Africa. तो महाराष्ट्र में पहली बार इस जेलीफिश के बारे में पता इन्होंने लगाया, ठीक है। और जब उन्होंने ये, ये डिस्कवरी की, this findings were published in scientific journal जिसका नाम था नेचर। तो 1912 में नेचर नाम के एक साइंटिफिक जर्नल में इनकी इस डिस्कवरी को पब्लिश किया गया, ठीक है। अब एक और साइंटिस्ट थे जिनका नाम था doctor Annandale. He was the superintendent of the Indian Museum in Kolkata. हमने इसके बारे में पढ़ा था कि कोलकाता में एक म्यूजियम है जिसके ये सुपरिंटेंडेंट थे, जो उसका कारभार संभालते थे। बाद में उन्होंने डॉक्टर आगरकर के साथ मिलकर काफी एनिमल और प्लांट स्पेसिमेंट्स को खोजा, उनको प्रिजर्व किया, उनका माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन किया और उनके बारे में काफी सारी जानकारी दुनिया तक पहुंचाई, राइट। तो काम शुरू किया था डॉक्टर आगरकर ने, फिर डॉक्टर आनंदले ने उन्हें मदद किया in his endeavours to collect, preserve and conduct microscopic examination of animal and plant specimens. और इनके इसी एफर्ट की वजह से इनको क्रेडिट देने के लिए पूना में एक इंस्टीट्यूट है, it is a science and technology research institute. इस इंस्टीट्यूट को उनका नाम दिया गया। So now this institute in Pune is known as the Agharkar Research Institute. It was named after Doctor Agharkar. So ARI इसका फुल फॉर्म है Agharkar Research Institute in Pune, right. तो मेरे प्यारे बच्चों, इसी के साथ हमारा ये छोटा सा प्यारा सा चैप्टर द Living World यहां पर खत्म होता है। अब हमने आपको प्रॉमिस किया था कि हम नीट की तैयारी भी यहां पर करवा लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम कुछ एमसीक्यू क्वेश्चंस इस चैप्टर के डिस्कस करते हैं जो आपको नीट पॉइंट ऑफ प्रिपरेशन से भी बहुत काम आएंगे। चलिए डिस्कस करते हैं। आप कोशिश कीजिएगा अपने मन में आंसर रेडी रखिएगा, फिर देखते हैं कि आपका और हमारा आंसर मैच होता है कि नहीं, राइट। चलिए मजा आएगा हमें ये एमसीक्यू एक क्विज के फॉर्म में सॉल्व करने में। First, which is not a property of living being, मतलब एक लिविंग बीइंग की बॉडी में आपको कौन सी प्रॉपर्टी नहीं देखने मिलेगी। उन्होंने कहा है नॉट अ प्रॉपर्टी। सी, कई बार बच्चे घाई कर देते हैं, क्वेश्चन को सही से नहीं पढ़ते और आंसर गलत मार्क कर देते हैं। Remember always read the question carefully, उसे दो बार तीन बार पढ़िए, समझिए, try to understand what is asked and then try to answer, ठीक है। चलिए अब डिस्कस करते हैं। फर्स्ट, मेटाबॉलिज्म। क्या आपको लिविंग बॉडी में मेटाबॉलिज्म मिलेगा? हाँ जी, आपको डेफिनेटली मेटाबॉलिज्म मिलेगा। थर्ड वाले आइए, क्या लिविंग ऑर्गेनिजम्स ग्रो होते हैं? डेफिनेटली ग्रो होते हैं। क्या लिविंग ऑर्गेनिजम्स रिप्रोडक्शन करते हैं? डेफिनेटली करते हैं। लेकिन अब यहां पर देखिए, सेकंड ऑप्शन है डीके। मुझे एक बात बताइए, क्या लिविंग ऑर्गेनिजम्स का कभी डीके हो सकता है? डीके का मतलब है डीकंपोजिशन। नहीं, डीकंपोजिशन हमेशा डेड ऑर्गेनिजम्स का होता है। जब कोई ऑर्गेनिज्म मर जाता है, उसकी डेथ हो जाती है, उसमें से लाइफ निकल जाती है, तभी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उसकी डेड बॉडी पे अटैक करके उसे डिकंपोज करते हैं। तो decay is not a property of living organism. तो यहां पर the correct answer is decay, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला सवाल है, ध्यान से देखिए, a particular plant is a strictly seasonal plant, मतलब एक, एक पर्टिकुलर पौधा है जो एक स्पेसिफिक सीजन में ग्रो होता है, आपको 12 महीने वो नहीं मिलेगा। तो which one of the following is best suited if it is to be studied in the laboratory? मतलब अगर आपको उस प्लांट को एक लेबोरेटरी में स्टडी करना है तो इसमें से कौन सा, अ, टैक्सोनॉमिकल एड या कौन सा मेथड आपके लिए बेस्ट रहेगा? सी, थोड़ा लॉजिक लगाइए, ये एक सीजनल प्लांट है। अब आप लोगों में से कई बच्चों को लगता होगा बोटेनिकल गार्डन, लेकिन बेटा बोटेनिकल गार्डन में लिविंग प्लांट्स हैं। तो अगर आप किसी ऐसे सीजन में चले गए जहां पर वो प्लांट ग्रो ही नहीं होता, तो आप, आप उसे कैसे स्टडी करेंगे?
तो अब जरा सोच के बताइए क्या हो सकता है आंसर। फाइव सेकंड्स का टाइम देता हूं। टिक टिक वन, टिक टिक टू, टिक टिक थ्री, टिक टिक फोर, टिक टिक फाइव। चलिए, कितने लोगों को लगा the answer is a herbarium? जी हां मेरे बच्चों, आप क्या करेंगे, आप उस प्लांट का एक पार्ट कट करके लाएंगे, उसे ड्राई करेंगे, प्रिजर्व करेंगे और हर्बेरियम शीट पे माउंट करेंगे और हर्बेरियम में प्रिजर्व करके रखेंगे। तो आप जब चाहें, अगर उस प्लांट का सीजन ना भी हो तो आप उस प्लांट को वहां जाकर स्टडी कर सकते हैं। तो यहां पर द आंसर इज हर्बेरियम। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, I am sure आप लोगों ने भी कभी ना कभी ये एक्सपीरियंस किया होगा। A group of students found two cockroaches in the classroom. उन्हें दो कॉकरोच मिले कुछ बच्चों को, आपको भी कभी मिले होंगे आपके क्लास में, आपके घर में। They had a debate whether they are alive और डेड। तो कुछ उस ग्रुप के कुछ बच्चों ने कहा ये कॉकरोच जिंदा है, कुछ ने कहा नहीं ये तो मरे हुए हैं, क्योंकि उनमें कोई हलचल दिखाई नहीं दे रही थी। तो अब which life property will help them to do so, तो कौन सी प्रॉपर्टी की मदद से हम पहचानेंगे ये कॉकरोच जिंदा है कि मर गए। चलिए देखते हैं। मुझे एक बात बताइए, क्या आप उस कॉकरोच के अंदर घुस के उसका मेटाबॉलिज्म स्टडी कर सकते हैं? नहीं। क्या आप उस कॉकरोच की ग्रोथ उस वक्त आपकी नजरों के सामने देख सकते हैं? नहीं देख सकते। क्या आपके सामने आप उस कॉकरोच को बोलोगे चल भाई तू बच्चे पैदा कर, मैं देखता हूं तू जिंदा है कि मर गया, मुझे पता चलेगा? क्या वो कॉकरोच ये करेगा? नहीं करेगा, राइट। लेकिन अगर आप उस कॉकरोच को टच करोगे किसी स्टिक से या किसी हाथ से, तो डेफिनेटली वो भागने की कर-, कोशिश करेगा। तो बेटा इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं इरिटेबिलिटी। जी हां, हमने कहा था रेस्पॉन्स टू स्टिमुलस, कॉन्शियसनेस, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म की एक यूनिक प्रॉपर्टी है कि whenever there is a change in the surrounding, living organisms always respond to that change. इसे हम कहते हैं इरिटेबिलिटी। तो अगर आप उस कॉकरोच को किसी चीज से टच करोगे या मारने की कोशिश करोगे तो वो भागने की कोशिश करेगा, वो अपने पैर हिलाने की, अपने पंख फड़फड़ाने की कोशिश करेगा। इसे कहते हैं इरिटेबिलिटी, राइट। तो यहां पर the correct answer is irritability. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमसे पूछा गया है व्हाट इज अ हर्बेरियम। चलिए पहले चारों ऑप्शंस देखते हैं। It is a collection of living plants which are medicinally important. आप मुझे बताइए क्या एक हर्बेरियम में हम लिविंग प्लांट्स को रखते हैं? नहीं, हम तो प्लांट के स्पेसिमेन को ड्राई करते हैं, प्रिजर्व करते हैं, तो ए ऑप्शन तो नहीं आएगा। Second, a place where plants collected from different parts of the world are grown. Again हम ग्रो, ग्रो किसको करते हैं? लिविंग प्लांट्स को। तो क्या हर्बेरियम में हम लिविंग प्लांट्स को उगाते हैं? बिल्कुल नहीं। Third, A garden where herbs are cultivated, क्या हर्बेरियम में आप प्लांट्स को कल्टीवेट करते हो? नहीं, आप यहां पर ड्राइड प्लांट्स के स्पेसिमेन को प्रिजर्व करते हो। जी हां मेरे प्यारे दोस्तों, तो यहां पर हमारा आंसर होगा herbarium is a collection of dried and preserved plants, जिसे हम एक शीट पर माउंट करते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत इजी है, बहुत स्कोरिंग क्वेश्चंस हैं। देखिए आपकी नीट की भी तैयारी साइड बाय साइड हो रही है। ओके, अब अगला क्वेश्चन उन्होंने पूछा है, a zoological park does not, देखिए डज नहीं पूछा है, डज not पूछा है, मतलब आपको जूलॉजिकल पार्क में क्या नहीं मिलेगा। चलिए first, they have wild animals in captivity under human care, ये तो होता है। जूलॉजिकल पार्क में आपको एनिमल्स देखने मिलेंगे जिन्हें केजेस में रखा जाता है, कैप्टिविटी में रखा जाता है। Provide condition similar to their natural habitat of animals, ये भी पॉइंट करेक्ट है। हम उन एनिमल्स को एक नेचुरल एनवायरनमेंट प्रोवाइड करके उन्हें वहां हम रखते हैं। थर्ड, पहले फोर्थ वाले पे आइए, it enables the naturalist to study the food habits and behaviour of animals. आप डेफिनेटली एक जूलॉजिकल पार्क में जाकर वहां के एनिमल्स के बिहेवियर को, फूड हैबिट्स को स्टडी कर सकते हैं। तो अब बचा option C, zoological park does not have a systematic collection of shells and skeleton of animals. अच्छा, आप याद करके बताइए, systematic collection of shells and skeleton of animals ये आपको कहां मिलेगा मेरे बच्चों? ये आपको म्यूजियम में मिलेगा, जूलॉजिकल पार्क में नहीं मिलेगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। A naturalist can study food habits and behaviour of animals in a, मुझे बताइए एनिमल्स को हम कैप्टिविटी में कहां रखते हैं? जी हां, जूलॉजिकल पार्क में रखते हैं। तो यहां पर आप उनकी फूड हैबिट्स और बिहेवियर को स्टडी कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following is not a tool for maintaining biodiversity records? See, जब हमने Biodiversity में टैक्सोनॉमिक टूल्स की पढ़ाई की, हमने बोला फ्लोरा एक टैक्सोनॉमिकल टूल है, मोनोग्राफ भी एक टैक्सोनॉमिकल टूल है और मैनुअल भी एक टैक्सोनॉमिकल बुक है। अगर आपको बुक्स वाला सेक्शन याद होगा कि ऐसे कुछ बुक्स हैं जिन्हें हम टैक्सोनॉमिकल एड की तरह यूज कर सकते हैं, तो वहां पर हमने फौना के बारे में कभी नहीं पढ़ा। There is no book by the name fauna, but yes there is flora, there is monograph and there is manual. तो यहां पर fauna is the correct answer. It is not a tool for maintaining biodiversity records. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
Next question, which of the following provides information for identification of names of species found in a particular area? देखिए अभी अगेन हमने बुक, कुछ बुक्स के बारे में यही इंफॉर्मेशन हासिल की थी। कैटलॉग्स में आपको सिर्फ इंडेक्स मिलेगा, फ्लोरा में आपको एक सिर्फ स्पेसिफिक प्लांट के बारे में मिलेगा और मोनोग्राफ में आपको एक टैक्सॉन के बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगा। लेकिन आपको किसी स्पीशीज को आइडेंटिफाई करना है, उसका नेम, तो मेरे प्यारे बच्चों ये आंसर आपको मिलेगा मैनुअल में। तो यहां पर the correct option is a manual. चलिए आगे बढ़ते हैं। The label on a herbarium sheet does not carry dash. Herbarium sheet पे लोअर राइट कॉर्नर पे जो हम एक लेबल बनाते हैं, हमने आपको बताया था कि वहां पर हमें कुछ इंफॉर्मेशन मेंशन करना पड़ता है, राइट। देखिए क्या हम वहां पर, चलिए ऑप्शन बी से देखिए, क्या हम वहां पर डेट ऑफ कलेक्शन मेंशन करते हैं? जी हां, डेफिनेटली मेंशन करते हैं। क्या हमें वहां पर नेम ऑफ कलेक्टर मेंशन करना है? डेफिनेटली। क्या हम उसका लोकल नेम मेंशन करते हैं? डेफिनेटली। लेकिन क्या हम वहां पर हाइट मेंशन करते हैं प्लांट की? जी नहीं, हम प्लांट की हाइट मेंशन नहीं करते हर्बेरियम शीट पर, राइट। तो we do not mention the height of the plant. So the label on a herbarium sheet does not carry height of the plant. चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following is not a correct statement? अब मुझे बताइए, चलिए एक एक करके देखते हैं कौन सा सही है कौन सा गलत है। Herbarium houses dried, pressed and preserved plant specimens, ये तो भाई करेक्ट स्टेटमेंट है। Botanical gardens have collection of living plants for reference, ये भी सही बात है, एक बोटानिकल गार्डन में हम लिविंग प्लांट्स को ग्रो करते हैं। अब ऑप्शन डी देखिए, key is a taxonomic aid for identification of specimens. Definitely it's a taxonomical tool. हमने पढ़ा था ये एक एनालिटिकल टूल है जहां पर आपको दो कॉन्ट्रास्टिंग स्टेटमेंट्स दिए जाते हैं जिन्हें हम कहते हैं कपलेट, राइट, इन्हीं को हम की कहते हैं। अब थर्ड ऑप्शन देखिए, option C, a museum has collection of photographs of plants and animals. मेरे प्यारे बच्चों ये प्लांट्स होना चाहिए था। So it has a photographs of collection of plants and animals. बेटा ये गलत पॉइंट है। म्यूजियम में आपको स्पेसिमेंट्स मिलेंगे, मरे हुए प्लांट्स और एनिमल्स के स्पेसिमेंट्स आपको मिलेंगे, ना कि फोटोग्राफ वहां पे मिलेंगे, राइट। तो यहां पर option C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, science of stuffing and preserving animals is called dash. See, जब हमने म्यूजियम वाला पार्ट पढ़ा था, आप चाहें तो पिछला लेक्चर एक बार फिर से देख, देख सकते हैं। बड़े-बड़े एनिमल्स को हम म्यूजियम में कैसे प्रिजर्व करते हैं, हम उनके बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स को निकालकर उनके अंदर कॉटन स्टफ कर देते हैं, राइट। इस साइंस को हमने कहा था टैक्सीडर्मी। सो यहां पर the answer is taxidermy. The science of stuffing and preserving animals is called taxidermy.
चलिए आगे बढ़ते हैं। In a museum plant and animal species are preserved in dash. किस केमिकल में हम स्पेसिमेन को प्रिजर्व करते हैं? क्लोरोफॉर्म, इथाइल अल्कोहल, फॉर्मेल्डिहाइड या ऑयल? जी हां, हमारा आंसर है फॉर्मेल्डिहाइड। आपको हमने बताया था 10 टू 40% फॉर्मेल्डिहाइड स्ट्रेंथ, जिसे हम फॉर्मेलिन भी कहते हैं, right? So it is stored in formaldehyde. चलिए आगे बढ़ते हैं। Which one describes any one selected biological group? See यहां पर वन स्पेसिफाई किया है। फ्लोरा में वन नहीं है, मैनुअल में वन नहीं है, कैटलॉग में वन नहीं है, बट मोनोग्राफ में आप एक पर्टिकुलर सिलेक्टेड ग्रुप के बारे में इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। सी मोनोग्राफ में मोनो का मतलब ही है वन। तो अगर आपको किसी एक पर्टिकुलर टैक्सॉन के बारे में या ग्रुप के बारे में इंफॉर्मेशन हासिल करनी है तो आप कौन सा बुक रेफर करेंगे? मोनोग्राफ। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाउ देखिए बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी है। The art of herbarium was initiated by, initiated मतलब इसकी शुरुआत किसने की? कई बच्चे बोलते हैं पिटॉन डी टूर्नीफोर्ट, बट मेरे प्यारे बच्चों पिटॉन डी टूर्नीफोर्ट ने सिर्फ ये नाम कॉइन किया था। It was coined by Pitton de Tournefort, ठीक है, लेकिन इसकी शुरुआत की थी लूका गिनी ने। He was the Italian taxonomist जिन्होंने पहली बार हर्बेरियम बनाने की शुरुआत की थी। तो इनिशिएट का मतलब है शुरुआत करना, तो इसका आंसर होगा लूका गिनी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Now which of the following is an ecological assemblage of species that form self sustaining communities on degraded और बैरन लैंडस्केप? एक बंजर जमीन पर जब आप सेल्फ सस्टेनिंग वेराइटी के प्लांट्स और एनिमल्स को ग्रो कर देते हैं, जहां पर हमें ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, उस एरिया को हम क्या कहते हैं? Yes my dear friends, the answer is biodiversity park. ठीक है, इसका आंसर होगा Biodiversity parks. चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। The Indian botanical garden is located in, India में बोटानिकल गार्डन कहां पे लोकेटेड है? कोलकाता हमने बोला था। तो मुझे बताइए चार ऑप्शंस में से कौन सी जगह कोलकाता में आप, आपको मिलेगी? Definitely the answer is Howrah. So it is located in Howrah in Calcutta. तो मेरे प्यारे बच्चों, इसी के साथ हमारा ये प्यारा सा beautiful chapter the living world यहां पर समाप्त होता है। Thank you हमारे लेक्चर को ध्यान से सुनने के लिए। I hope आप लोगों को सारे कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी मिल गई होगी। बहुत मजा आया आप लोगों को चैप्टर पढ़ा के। अब मिलते हैं अगले चैप्टर में। Thank you, God bless you, bye bye and take care.